ईशान को मिल चुका है इस बात का सबूत कि ईशा पर हमला करवाने वाला कोई और नहीं, बल्कि Rao Saheb ही थे। Rao Saheb ने ही करवाया है उसकी माँ ईशा पर हमला। हम आपको बता दें, अब जब ईशान के सामने ये सच्चाई आ चुकी है तो अब ईशान ने बड़ा कदम उठाने का फैसला ले लिया है। क्या फैसला लिया है अब ईशान ने, हम आपको बताएंगे TV Window पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल अब सीसीटीवी फुटेज और जो डॉक्यूमेंट्स ईशान को मिले हैं, उससे एक बात ईशान को समझ में आ चुकी है कि ईशा भोसले इंस्टीट्यूट में चल रही धांधलियों के बारे में जान चुकी थी और इसीलिए ईशा एजुकेशन मिनिस्ट्री में इस बारे में कंप्लेन करने वाली थी। लेकिन उसी से पहले ईशा का पत्ता साफ करने के लिए उस पर गोली चलाई गई। जब ईशान ने इन सारी चीज़ों के बारे में पता किया तो ये बात सामने आई कि यहाँ भोसले परिवार ने ही उस पर हमला करवाया है। यानी कि आज अगर ईशा की हालत ऐसी है, वो ज़िंदगी और मौत से लड़ रही है, तो उसके लिए भोसले परिवार ही जिम्मेदार है। तो एक बात है कि अब ये सारी चीज़ें सामने आने के बाद ईशान के पैरों तले ज़मीन खिसक गई है। उसे विश्वास नहीं हो रहा कि भोसले परिवार अपने ही किसी परिवार के सदस्य के अगेंस्ट इस तरह की चाल चल सकता है और इसलिए अब साफ-साफ बड़ा फैसला जो है ले लिया है ईशान ने। ईशान पुलिस और सबूत के साथ पहुंचना है अपने घर पर और Rao Saheb को करवा दिया है उसने गिरफ्तार। जी हाँ, आपने सही सुना, Rao Saheb को उसने गिरफ्तार करवा दिया है। एक बात तो तय है कि यहाँ पर अब भोसले परिवार की असलियत सामने आ चुकी है और ईशान इस बात को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा कि उसकी माँ के साथ इस तरीके की मक्कारी की जाए। आप इस पर क्या कहेंगे, कमेंट में ज़रूर लिखें।